आपका बहुत सवागत है आज का वीडियो बहुत ही स्पेशल है खासकर खिजनर्स के लिए आज के वीडियो में आपको बताऊंगी कि आपको मुड़े के फंदी यह दिखिए यह मुड़े का साइड यह और ये फ्रंट साइड है मैं आपको बताने जा रहे हूँ कि आप जंसर्टर, एक जंसर्टर रेंसम इसमें अटो आइन डाला है डिजाइन का वीडियो में जल्ली अप्लोड कर नूँगी तो यहां पि मैं बताने जाुँ हैं मुड़ी के पंदी कैसे हैं कितनी उठानी है कैसे उठानी है और उसका बॉर्डर किस तरह से बनाना है आज की वीडियो में आपको यहीं बताऊंगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं यह दिखिए यह इंदम नीचे का साइड है आप देख सकते हो इंदम नीचे का है जहां से पंदे पहली सुर्वादी में इखटे तो यहां पर मैं इस तरह से इस तरह से इसको नीडल डालोंगी और यहां से एक हमें फंदी नहीं बनानी है पहले से इसको निकालोंगे उनको हमίश कर दूंगी क्योंकि विगनर्स को यह बहुत ज़रूरी होता है कि मतलब अबक। इसको गाट लगा दिया इसको फिक्स कर दिया अब मैं फंदयों उठाना स्थार्ट करणगे से फंदयों इस तारोग蛇सकै यहां पर मैं इस कार मढ़ना पहले तो फंदयो यहां तो कर on यानि 55 फंदी उठाओंगी और आगे यानि फ्रेंट साइड में भी मैं 55 फंदी उठाओंगी टोटल मेरे हो जाएंगे 110 फंदी तो इस तरह से मैं फंदी उठा लूँगी कि यह दिखें मैं आपको पूरा फंदा उठा के फिर आपको दिखाते हूं मैं यहां पर फंदी उठाओंगी यह मैंने बेक्टाइड का उठाओंगी यहां जब तो अब मैं इसे आपको उंगेल करके उठाओंगी कि काउंटिंगर कि मैं मैं अबर फंदी उने काउंट को रोगी एक दो इन चार पांट छेस साथ आर नौ दरस ग्यादा बादा तेरा चाओदा अंजा सोड़ा इत्रा थारा नीज दी इकिस ताइफ तेरीस चौवश पचीश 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 पदे होगे और यहां से मैं पांसे में जेती हूं एक तो इन चार पांच यांगी की टोटल मे एक चार प्रीम इसे साथ कर ने कीशिश पचीश बादा अंजाना मिया वत्ती खेली होगा छेरी आरको अगल प्रांश पिख सर प्रांगि को तो आप सिस्ट्रेमर कर तहां करता है तो फ़्राम से थोड़ा रचा ना यह एसा रचा ना जो प्रफ़ाइब यूज करते हैं तो यह ज़ता है अधियो इसे ने थोड़ी क्रप्र मुझे इस तरा कि इसको अपिक्मोट करके इस दर्फ फंदी उठाएजी आप ध्यांद लगे जितना आपका बैक साइड रेए पक इसे सदी अथाएज आपको जितना बैसाईड ने रचा लगे जितना पर अपनदा उतना इस दर्फंदी उठाने के ऊड़ाँ मैं देखने मैं वह समें बिंग्नर्स, उमजे कोई दिकत नहीं हो इसके इसे दिकत में इसके यूज कर थेजिए, लेकिन आपके इंवे बतारह अब मैं इस पतला सा जो मैंने यहां प benefited बोल बनांगे यही बाला पार्ampa में functional बतार से पतानी चल रहा की teane टेकीन को वैये इस बहुत सुनुदर में ये बहुत बत बनाती है बहुत सातों सटर में यही बाड़र चलता कलता है कॉत बडल बनाने के लिए तो मैं आपको बताओं की बनाने के लिए इस बॉर्टर को बननाने के मैंने 11 के सलाहिका रश्तेमाल क्या है आगर 12 के सलाहिका इस्तिमाल करना चाहते हैं लेकीgesch contributor क्यूंकि ना ज्यादा पतला ना ज्यादा मोटा यह पतलۜ में वा मैं आपको बता देती हूं इसकी पहली रूप किस तरह से इस माpping भांए है तो यह कुकई पहला फंदा हम है नो पहलाँ अम उल्टा बनाना ऑसन बाजान दीचेए का पिर लूह से यह सleggak उठानें Face पहले हम इस इस तरह से फंदी, we will slice by of the यह से बनाना है कि इस तरह से हम सिद्धी सलाई बनाते हैं लेकिन इस तरह से ना बना के हम इस तरह सी ने ले तरह से पहली रोन कमप्लीट कर देंगे उड़ला है clearer to थे और वी उसमेदर्ट इसी तरह से बनते हैं और जो फिग्नर जिनको बुनाई ना के परावर आती हैं अगर वो कमेंट करेंगी कि उनको मैं आच्छे से नॉर्मली बहुत समझांके बताओं बुनाई किस तरह से की जाती है आप आसान तरीके से किस तरह से बनाई कर सकती है तो प्लीज आप कमेंट किजएका मैं जरूरी वीडीय अप्लोड करूंगी आपकी कहने के मताबिक ताकि आपको समझ्में आये में एक ताहिए nuggets है इस तरह से म्हें पोरी वे तो ध्यान से देखेजा वीडियो यह देखिए तो आपको में बता दू नॉर्मली आप लो जानती ही होंगे यह आप देख लीजेगा यहां से अगर यह गांट तरीके से बना होगा तो यह उल्टा फंदा है और यह सीधी-सीधी का फंदा तो तुरंत यह दिखिए मेरा बना है तो यह सीधी तरह से हो गया है आप देख सकते हो लाइन के तरीके बन गया है यह मेरा सीधा फंदा है और यह गांट के तरीके बना है यह मेरा उल्टा फंदा है और पहला फंदा भी उल्टा है कि गांट के तरीके आप दूसरा फंदा दिखिए सीधी-सीधी बना है यान वन पीछे कर सीधा ऐसा को सीधा बनाओंगी शाय थे चुर्ण जो सो सीधा बना है इसी तरह से हम ध्यान के ध्यान के उत्यकों बनानी है इसी तरह से तीसरे सलाइवी इसी तरह से बनानी है जो हमारा सीधा फंदा है उसी हम सीधा बनेंगे जो उल्टा फंदा है उसे उल्टा बनेंगे अगर आप थोड़ा सा इधर-उदर कर देंगे ना तो हमारा पूरा बोड़र इतम पिकार हो जाएगा वो क्लीन नही तो इस तरह से हमी पूरी सलाई बुननी है और कहां तक बुनना है जितना आप चाहें उतना आप बुन सकते हैं तो मैं आपको यह सलाई बुन करके आपको दिखा देती हूं कितना हमी बुनाई करनी है